हेलो दोस्तों, मेरा नाम samee है, आप देख रहे हैं WASYUS और मैं आपके लिए एक और नई unboxing लेकर आया हूँ। जी हाँ, ये है Nexus 6P। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। ये मैंने flipkart पे ऑर्डर किया है जो कि सिक्सटी फोर जी बी वेरिएंट है, grey में, grey कलर का, और ये विद कवर, इसके साथ ये कवर फ्री आ रहा है और इस पे दो हज़ार रुपये ऑफ भी चल रहे थे। अगर आपको इसको लेना होगा तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इससे चैनल की मदद होगी। आप बॉक्स देख सकते हैं, ये मुझे ऐसे मिला है, ये टेप से चिपका हुआ है कवर। आ, इसको खोल के देखते हैं। आ, चलिए, मैंने इन दोनों को आज़ाद कर दिया है। ये ये कवर है जो हम बाद में देखेंगे। आ, देख सकते हैं ये एक अलग पैकेजिंग में आया है। आ, इस पर लिखा हुआ चार सौ निन्यानवे एम आर पी, ये बैक कवर है। चलिए इसको देखते हैं। ये रहा nexus 6P का बॉक्स। पीछे देखेंगे सार वैल्यू लिखी हुई है, कलर grey लिखा हुआ है, model H one five one two. हाँ देख सकते हैं आप, एंड्रॉयड ओ एस marshmallow है इसके अंदर, sixty four bit octa core processor है, जिसमें ये दो प्रोसेसर हैं, क्वाड कोर्स देख सकते हैं आप, और तीन जी बी रैम है, सिक्सटी फोर जी बी रोम है, और सबसे बड़ी बात पाँच पॉइंट सात इंच का इसका 2k display है जो कि एमोलेड स्क्रीन है। यहाँ लिखा हुआ है पाँच सौ अट्ठारह पी पी आई, बारह पॉइंट तीन मेगा पिक्सल का आ, कैमरा है जिसमें लेज़र असिस्टेड है, जैसे एल जी के कुछ फ़ोन्स में आपने देखा होगा। और फ्रंट जो है इसका ये आठ मेगापिक्सल का कैमरा है। बाकी इसमें fingerprint sensor, dual front firing speakers हैं, फोर जी रेडी है, एन एफ सी है, और इसकी जो बैटरी है वो देख सकते हैं आप। हाँ ये देखिए आप, चौंतीस सौ पचास एम एच और ओ टी जी सपोर्ट, सब कुछ इन्होंने यही लिख दिया है। मेरे ख्याल इसको और पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। आ, ये स्लाइड तो नहीं होगा, इसको हमें यहीं से खोलना पड़ेगा। मुझे ऐसी कवर फाड़ने में बड़ी तकलीफ़ होती है, तो सॉरी, मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि ये अगर वैसी स्लाइड स्लाइड आउट हो जाता तो बहुत अच्छा रहता, लेकिन ये भाई साहब होंगे नहीं, ये हमें उतारना ही पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पी का सटल सा ये एम्बॉसिंग हुई हुई है। इसको खोलते हैं, बहुत अलग टाइप की पैकेजिंग है। यहाँ आप देख सकते हैं nexus प्रिंट हुआ हुआ अंदर। ये आ गए हैं पी, मेरी टेबल गंदी कर दी है इसने। ये आ गया पी, इस पर लिखा है nexus. पीछे ये इसकी कुछ डायरेक्शंस लिखे हुए हैं, कहाँ से क्या काम करता है ये आप खुद पढ़ सकते हैं। ये रहा जी डिवाइस, इसको हम बाद में देखेंगे, साइड में रख देते हैं।
आ, ये कुछ स्टिकर्स हैं आई एन स्टिकर्स हैं एक्स्ट्रा। ये रही इसकी पावर ब्रेक जो कि U S B type C three point O है। आ, ये फास्ट चार्जर है और इसे चेक करेंगे बाद में। तो ये रहा, यहाँ पे भी U S B type C लगेगी और फ़ोन में भी। इसको भी देखते हैं। इधर आप देख सकते हैं केबल रखी हुई है, बहुत अच्छी क्वालिटी की केबल है, बहुत मतलब हाथ में लेके ही पता चल रहा है। ये रही जी U S B type C दोनों साइड, ये आप देख सकते हैं। तो इन्हें आप अलट पलट के भी लगा सकते हैं। चलिए तो केबल हो गई, इसको साइड पे रखते हैं। यहाँ और कुछ नहीं है। ये सिम इजेक्टर टूल देख सकते हैं आप, अच्छी जगह प्लेस, बहुत खूबसूरत सा डिज़ाइन। और इसके अंदर कुछ बुकलेट्स हैं, यूजुअल सा स्टफ, सेफ्टी वारंटी गाइड वगैरह। इसको हम अलग रख देते हैं। और साथ में इन्होंने जो दिए हैं, ये अच्छी चीज़ दी है इन्होंने, ये केबल दी है normal USB to USB type C, तो आप इसे अपने लैपटॉप पीसी से भी कनेक्ट कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, नॉर्मल केबल, लेकिन ये बहुत छोटी है, ये देख सकते हैं। चलिए इसे साइड पे रखते हैं। ये देखते हैं, ये ईयरफोन्स हैं और ये कुछ जाने पहचाने से ईयरफोन्स लग रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे ईयरपॉड्स देख लिए हमने। ये देखिए, अब क्वालिटी का पता नहीं है, ये कुछ मेटल सा है यहाँ, और ये आप देख सकते हैं। बाकी ये तो सुन के पता चलेगा। यूजुअल सा स्टफ़ है, गोल्ड प्लेटेड भी नहीं है ये। और ये बीच में इसके वॉल्यूम अप डाउन और म्यूट स्विच भी दिया हुआ है। तो ये ईयरफोन साथ में है, चलिए इसे अलग रखते हैं। अब देखते हैं हम फ़ोन को। तो ये रहा nexus 6P, इसको निकालते हैं अंदर से, फिर दिखेगा ये असली फ़ोन। ये रहा nexus 6P, आप देख सकते हैं बहुत शाइनी, और ये 5.7 इंच की एमोलेड स्क्रीन है जो कि 2K resolution की है। और ये दो फ्रंट फायरिंग स्पीकर्स हैं, ये फ्रंट फेसिंग कैमरा आपको दिख रहा होगा। राइट साइड पे देखेंगे तो ये पावर अनलॉक की है जो कि थोड़ी सी टेक्सचराइज है जैसे मोटोरोला में आता था। ये वॉल्यूम अप डाउन की है और ये पूरा मेटल है। ऊपर देखेंगे तो यहाँ 3.5 पॉइंट mm हेडसेट जैक है। ये कुछ आप देख सकते हैं grey में ये सटल से बैंड्स दिख रहे होंगे, ये एंटीना बैंड्स हैं। लेफ्ट साइड में देखेंगे तो ये सिम ट्रे है।
ये और कुछ भी नहीं है लेफ़्ट साइड पे। फिर नीचे देखेंगे तो यहाँ पे ये यूएसबी टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट है। पीछे आ जाएँगे तो पीछे आप देख सकते हैं ये fingerprint सेंसर है, यहाँ माइक दिख रहा है सेकेंडरी जो कि नॉइस कैंसिलेशन माइक है। और इसके पीछे भी कुछ सेंसर्स हैं, लेज़र ऑटो फोकस का सेंसर इसी के पीछे है, ये ग्लास पैनल जो है, और ये डुअल एलईडी फ्लैश और ये 12.3 मेगापिक्सल का कैमरा। और बहुत अच्छी फिनिश है ये nexus का लोगो जो है, ये मेरे ख्याल ये लेज़र से प्रिंटेड है, क्योंकि इस पर कुछ महसूस नहीं हो रहा तो ये लेज़र प्रिंटेड दिख रहा है ये सब। बहुत बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी दिख रही है, बहुत मतलब मजबूत फ़ोन दिख रहा है ये, हाथ में ही पकड़ के लग रहा है, पता नहीं कैसे उन्होंने बैंड वीडियो बनाई है, बिल्कुल भी बैंड नहीं हो रहा है ये। और ये देख सकते हैं आप, ये हम जो है ये पिक्चर्स में ज़्यादा दिखता है, लेकिन आप देख सकते हैं साइड से बिल्कुल भी नहीं है। और सबसे अच्छी बात, इसको आप टेबल पर रखेंगे तो हिल भी नहीं रहा है ये, तो मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छी चीज़ है। चलिए इसकी सिम ट्रे भी निकाल के देखते हैं। नया नया nexus 6P। चलिए जी, ये हमने खोली सिम ट्रे, तो ये देख सकते हैं सिंगल नैनो सिम लगती है इसके अंदर, और इसमें भी कुछ I M E I number वगैरह पीछे लिखे हुए हैं। तो ये हो गई आपकी सिंगल सिम की ट्रे। चलिए इसे ऑन करके देखते हैं फटाफट। इसके स्पेक्स मैंने आपको पहले ही बता दिए हैं, जैसे कि इसमें तीन जी बी रैम है, चौंसठ जी बी इनबिल्ट मेमोरी है ये वाले मॉडल में। इसमें बत्तीस जी बी भी आता है, तो आप वो भी परचेज़ कर सकते हैं, जो कि सिर्फ मेरे ख्याल तीन हज़ार रुपये का डिफरेंस है। और आजकल ये दो हज़ार रुपये सस्ता चल रहा है अगर आप अभी लेते हैं। और इसके साथ ये केस भी मिला है, ये केस भी मिला है। चलिए इतने ही बूट हो रहा है, ये देख सकते हैं एनिमेशन, इसका बूट एनिमेशन ऐसा आ रहा आ गया है एंड्रॉयड का। ये आ गई वेलकम स्क्रीन. चलिए इसको थोड़ा सा सेटअप करके देखते हैं। सिम कार्ड हमारे पास नहीं है, हाँ ये ज़रूर है, मैं पासवर्ड डाल लेता हूँ। तो ये अभी कनेक्ट हो रहा है। चलिए इतने इसे भी अनबॉक्स करके देखते हैं। ये है केस, आ, सोचा मैंने इसको भी देख ही लें, क्योंकि अलग से मुझे लगता नहीं कि मैं इसे अनबॉक्स करूँ करूँगा तो कोई फ़ायदा नहीं है। ये बहुत अनोखी सी पैकेजिंग में पूरा फाड़ना ही पड़ता है इसको। यह है जी केस, और ये जो फ्री केस है वो कुछ वाइट ट्रांसपेरेंट ट्रांसलूसेंट है, ये देख सकते हैं आप। और ये हार्ड शेल केस है और बहुत पतला है ये। इसको इस पे लगा के भी देखते हैं।
बहुत ही पतला केस है ये, प्रोटेक्ट तो नहीं करेगा, लेकिन हाँ ये बैक स्क्रैचेस वगैरह नहीं आने देगा जो आ जाते हैं नॉर्मली। और ये कुछ ऐसा दिख रहा है, देख सकते हैं आप। ये लेफ़्ट साइड टॉप, ये राइट साइड, ये बटन खुले हैं और ये बॉटम। चलिए देखते हैं ये कहाँ तक पहुँचे। नो thanks. यहाँ ईमेल एड्रेस डालते हैं, फिर उसके बाद स्किप करेंगे हम, तो हम बाद में डालेंगे। Not now, no thanks, बाद में करेंगे। fingerprint सेंसर कोई मुश्किल नहीं है, fingerprint सेंसर जो है वो आप इजीली टच कर करके इसको कर सकते हैं और इसके लिए काफ़ी सारी वीडियोज़ हैं, तो मुझे वो डेमो देने की तो ज़रूरत नहीं है। बाकी मैं फ़ोन दिखा देता हूँ आपको। बहुत ब्राइट स्क्रीन है इसकी, ये देख सकते हैं आप कितनी शानदार दिख रही है। आप थोड़ा पास से देखें, कैमरे में मेरे इतना नहीं आएगा क्योंकि मेरा कैमरा इतना हाईफाई नहीं है, आ, लेकिन बहुत जितना मैं अपनी आंखों से देख पा रहा हूँ बहुत क्लियर है, क्रिस्प एंड क्लियर है और स्क्रीन बहुत शानदार है। और इतनी हैवी तो है थोड़ा बहुत, मेटालिक और सॉलिड बिल्ड है, मतलब हाथ में पकड़ के ही लगता है कि ये बहुत सॉलिड बिल्ड फ़ोन है। तो मेरे ख्याल में आपको मैं ये भी दिखा देता हूँ सेटिंग्स में कि क्या क्या है। और यहाँ पर आएंगे तो यहाँ देख सकते हैं एंड्रॉयड वर्जन 6.0 है, nexus 6P है और ये देखिए कुछ मेरे पास अपडेट भी आ गया है। चलिए तो हम बाद में करेंगे। बाकी बिल्ड नंबर वगैरह है और ये अक्टूबर फर्स्ट का है पैच लेवल जो है इसका। आ, बाकी इसमें स्पेस देखेंगे, ये ऑन स्क्रीन बटन्स हैं इसमें, ये आप देख सकते हैं। मेरे ख्याल ये स्विच भी हो जाते होंगे, आ, तो, तो हम आगे देखेंगे। चलिए स्टोरेज एंड यूएसबी, तो आप देख सकते हैं इसमें 53.67 GB में से 256 MB वैसे ही यूज़ हुआ हुआ है, जैसा कि इसमें दिखा रहा है। और ऐप्स देख सकते हैं आप 95 MB की, मतलब कोई भी ब्लोटवेयर नहीं है ज़्यादा इसके अंदर। चलिए ये हमारी unboxing और overview था इस फ़ोन का। बहुत स्मूथ चल रहा है ये, तो अब इंस्टॉल करेंगे, लेकिन हाँ मुझे इतना पता है कि फ़ोन बहुत अच्छा है क्योंकि इसके अंदर snapdragon का 810 डला हुआ है, ऑक्टा कोर प्रोसेसर जो कि बहुत फास्ट है, और 3 GB RAM है और कैमरा भी बहुत शानदार है। चलिए फटाफट कैमरा तो खोल के देख ही लेते हैं हम। लोकेशन ओके, ये हमें कुछ चीज़ें बता रहा है कि हमें क्या क्या करना है। थोड़ी सी मैं ब्राइटनेस लो कर देता हूँ तो शायद आपको पता चले। तो यहाँ अपना नाइफ रख के देखते हैं।
ये कैमरा है और इधर स्वाइप करेंगे तो वीडियो है, तो थोड़ा सा ये आप ध्यान रखें। ये फोकस करके देखते हैं, बहुत जल्दी इसने फ़ोटो भी खींच लिया और यहाँ आ भी गया है, लेकिन देख सकते हैं आप बहुत क्लियर, बहुत क्लियर। ये देखिए आप, मैंने इसे कितना जूम कर दिया है, ये देखें आप, शानदार पिक्चर क्वालिटी। चलिए वो तो हम बाद में टेस्ट करेंगे। बहुत अच्छा फील हो रहा है इसे पकड़ने में, बहुत फास्ट चल रहा है और बहुत मज़ा आ रहा है इसको हाथ में पकड़ने में, बहुत अच्छा लग रहा है। अगर आप लेना चाहें तो मैंने पहले ही बता चुका हूँ मैं आपको कि इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको ये unboxing पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और आपका कोई भी इससे जुड़ा हुआ सवाल हो तो हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं। चलिए हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए शुक्रिया, thank you.